साथियों, क्वेश्चन नंबर एक है वर्ड सीक्वेंस से, और इस प्रैक्टिस टेस्ट में आज हम मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने वाले हैं वर्ड सीक्वेंस से, जो आपको हेल्प करेंगे अपकमिंग गवर्नमेंट एग्जाम के लिए, चाहे आप तैयारी कर रहे हो NTPC के लिए, आरपीएफ के लिए, CPO के लिए, किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, आपको वहाँ पर वर्ड सीक्वेंस से क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे। तो सारे क्वेश्चन यहाँ पे आपको प्रीवियस ईयर मिलने वाले हैं जो आपको हेल्प करेंगे किस प्रकार के क्वेश्चन जो है पूछे जाते हैं वर्ड सीक्वेंस से। तो आपको वीडियो को ध्यानपूर्वक देखना है और क्वेश्चन को पहले खुद से जरूर अटेम्प्ट करना है। अगर आपसे क्वेश्चन ना सॉल्व हो तो मैं उसका आंसर भी कराऊंगा, तो वो भी देख सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर आपको पांच शब्द दिए गए हैं, इनको अर्थपूर्ण क्रम में लगाना है और बताना है कौन से वाला विकल्प यहाँ पे सही होगा। तो अगर आप वर्ड देखोगे, यहाँ पर आपको क्वाडिलियन दे रखा है, क्वांटिलियन दे रखा है, मिलियन दे रखा है, ऑक्टिलियन दे रखा है और ट्रिलियन दे रखा है। तो इनको आपको व्यवस्थित करना है। सबसे पहले छोटा, फिर उससे बड़ा, उससे बड़ा, इस सीक्वेंस में आपको लेके चलना है। तो मैं आपको बता देता हूं इनके अर्थ क्या आते हैं। जैसे कि क्वाडिलियन है, क्वाडिलियन के अंदर पंद्रह जीरो आते हैं, ध्यान रखना है आपको, क्वाडिलियन के अंदर पंद्रह जीरो आते हैं। उसी प्रकार से क्वांटिलियन के अंदर अठारह जीरो आते हैं, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है। क्वांटिलियन के अंदर अठारह जीरो आते हैं। मिलियन के अंदर छह जीरो आते हैं, यानी कि मिलियन जो है दस लाख के बराबर होता है, तो यहाँ पे आपको छह जीरो मिलेंगे। और ऑक्टेलियन के अंदर सत्ताईस जीरो आते हैं, ध्यान रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। ऑक्टेलियन के अंदर आपको सत्ताईस जीरो देखने को मिलेंगे, तो ऑक्टेलियन के अंदर आपको सत्ताईस जीरो मिलेंगे और ट्रिलियन के अंदर आपको बारह जीरो मिलते हैं। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है। क्वाड्रिलियन के अंदर आपको पंद्रह जीरो, क्वांटिलियन के अंदर आपको अठारह जीरो, मिलियन के अंदर छह जीरो, ऑक्टिलियन के अंदर सत्ताईस जीरो और ट्रिलियन के अंदर बारह जीरो मिलेंगे। तो इस, इस हिसाब से जब इसको हम क्रमित करेंगे तो सबसे पहले आएगा मिलियन आएगा पहले स्थान पर, फिर ट्रिलियन आएगा, ट्रिलियन के बाद आएगा क्वाड्रिलियन पहले वाला, क्वाड्रिलियन के बाद आएगा क्वांटिलियन यानी कि दूसरे वाला चौथे पर, और क्वांटिलियन के बाद आएगा ऑक्टिलियन यानी कि चौथे वाला पांचवे पर। तो कुछ इस प्रकार से क्रम बनेगा और ये क्रम विकल्प सी में बन रहा है तो ऑप्शन सी वाला इसका राइट आंसर बन जाएगा। बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है आपको। ठीक है साथियों, क्वेश्चन नंबर दो है और क्वेश्चन नंबर दो के अंदर हमें अंग्रेजी शब्दकोश के अनुसार शब्दों को व्यवस्थित करना है और पांचवें स्थान पर कौन सा शब्द आएगा वो बताना है। देखो किस प्रकार से करेंगे। अगर आप देखोगे हमें स्टार्टिंग के पांच शब्दों के अंदर डब्ल्यू ई दे रखा है। अगर आप ये पांच शब्द देखोगे तो डब्ल्यू ई से स्टार्ट हो रहे हैं। छठा शब्द जो है डब्ल्यू आई से स्टार्ट हो रहा है और हमें पता है आई से पहले ई आता है, तो इसलिए छठे वाले को हम छोड़ के स्टार्टिंग के पांच शब्दों पे हमें काम करना है। तो पहले वाले के अंदर अगर मैं थर्ड लेटर चेक करूं तो वो ई दे रखा है, दूसरे वाले के अंदर थर्ड लेटर चेक करूं तो ए दे रखा है, तीसरे वाले के अंदर थर्ड लेटर हमें आई दे रखा है, फोर्थ वाले के अंदर थर्ड लेटर हमें ए दे रखा है, पांच वाले के अंदर थर्ड लेटर हमें आई दे रखा है। तो हमें पता है ई और आई से पहले ए आता है तो यानी कि दूसरा और चौथा इनमें से कोई पहले स्थान पर आने वाला है, तो हमें फोर्थ लेटर भी चेक करना होगा। तो सेकंड के अंदर फोर्थ लेटर टी है और फोर्थ के अंदर फोर्थ लेटर वी है, तो हमें पता है वी से पहले टी आता है तो दूसरे वाला पहले पे और चौथे वाला दूसरे पे आ जाएगा। उसी प्रकार से पहले वाला तीसरे पे और तीसरे और पांचवें में से कोई चौथे और पांचवें पे आएगा, तो हम चेक करेंगे। तो डब्ल्यू ई के बाद आई दे रखा है तीसरे वाले के अंदर और पांचवें के अंदर भी डब्ल्यू ई के बाद आई दे रखा है, तो हमें फोर्थ लेटर चेक करना होगा। तो तीसरे के अंदर आर है और चौथे के अंदर जी है, तो आर से पहले जी आता है तो ये पांचवें वाला आ जाएगा फोर्थ पे और तीसरे वाला चला जाएगा पांचवें पर। तो वरीड जो है वो पांचवें स्थान पर आएगा और ऑप्शन सी वाला इसका राइट आंसर बन जाएगा। ठीक है, अच्छा क्वेश्चन होता है, ऐसे क्वेश्चनों को आपको फोकसली करना होगा। ठीक है साथियों, क्वेश्चन नंबर तीन है और यहाँ पर आपको पांच शब्द दिए गए हैं, इनको अर्थपूर्ण क्रम में आपको लगाना है। देखो किस प्रकार से करेंगे। अगर आप शब्द देखोगे, कक्षा दे रखा है, नामांकन दे रखा है, परिणाम दे रखा है, परीक्षा दे रखा है और अंक दे रखा है। देखो किस प्रकार से व्यवस्थित करेंगे। सबसे पहले आप एडमिशन लेते हो, एडमिशन लेने के बाद आपको कक्षा मिलती है, कक्षा मिलने के बाद आप परीक्षा देते हो, परीक्षा देने के बाद आपके अंक मिलते हैं और अंक के बाद आपके परिणाम आते हैं, यानी कि आपका रिजल्ट आता है। तो कुछ इस प्रकार से क्रम बनेगा, पहले पे दूसरा आएगा, फिर पहला, फिर चौथा, फिर पांचवा, फिर तीसरा, ये क्रम बनेगा और ये क्रम विकल्प ए में बन रहा है तो ऑप्शन ए वाला इसका राइट आंसर बन जाएगा। ठीक है, इजी है, समझ आया होगा आपको। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। साथियों क्वेश्चन नंबर चार है और क्वेश्चन नंबर चार के अंदर आपको अंग्रेजी शब्दकोश के अनुसार शब्दों को व्यवस्थित करना है और दिए गए शब्दों को व्यवस्थित करके बताना है कौन से वाला विकल्प यहाँ पे सही होगा। तो अगर आप देखोगे दिए गए शब्दों में स्टार्टिंग के तीन लेटर आपको सेम मिलने वाले हैं जो कि डी ई सी से स्टार्ट हो रहे हैं, तो आपको उसके बाद वाले लेटर चेक करने होंगे। जैसे कि चौथा लेटर पहले के अंदर आपको आई मिलेगा, दूसरे के अंदर भी आई है, तीसरे के अंदर एल है, चौथे के अंदर ई है, पांचवे के अंदर आई है, छठे के अंदर आई है। तो हमें पता है आई और एल से पहले ई आता है तो चौथे वाला आ जाएगा पहले पर, और एल से पहले आई आता है तो यानी कि पहला, दूसरा और पांचवा, छठा, इनमें से कोई दूसरे, तीसरे, चौथे और पांचवें स्थान पर आएगा। तो इनको हम व्यवस्थित करेंगे। तो हमें चौथा लेटर चेक करना होगा क्योंकि आई जो है पहले, दूसरे, पांचवें और छठे के अंदर आ रखे हैं, तो आपको पांचवें लेटर चेक करना होगा और पहले के अंदर पांचवें लेटर हमें पी दे रखा है, सेकंड के अंदर पांचवा लेटर हमें डी दे रखा है, पांचवें के अंदर हमें पांचवा लेटर एम दे रखा है और छठे के अंदर हमें पांचवा लेटर एस दे रखा है। तो हमें पता है एस, एम और पी से पहले डी आता है तो दूसरे वाला आ जाएगा दूसरे पर, और पी और एस से पहले एम आता है तो पांचवें वाला आ जाएगा तीसरे पर, और एस से पहले पी आता है तो पहले वाला आ जाएगा चौथे पर और छठे वाला चला जाएगा पांचवें पर और तीसरा चला जाएगा छठे पर। तो कुछ इस प्रकार से क्रम व्यवस्थित होगा, यानी कि चार, दो, पाँच, एक, छः, तीन, ये क्रम व्यवस्थित होगा और ये क्रम आपको विकल्प ए में मिलेगा, तो ऑप्शन ए वाला इसका राइट आंसर बन जाएगा। ठीक है साथियों, क्वेश्चन नंबर पाँच है और यहाँ पर भी आपको अंग्रेजी शब्दकोश के अनुसार शब्दों को व्यवस्थित करना है। देखो किस प्रकार से करेंगे। तो अगर आप यहाँ पे देखोगे चार शब्द जो हैं टी ई से स्टार्ट हो रहे हैं और एक शब्द जो है टी ए से स्टार्ट हो रहा है। तो टी ई से पहले टी ए आता है, तो यानी कि तीसरे वाला पहले स्थान पर आ जाएगा। उसके बाद हमें आगे चेक करना होगा। तो पहले वाले के अंदर अगर आप देखोगे टी ई के बाद एम दे रखा है, दूसरे के अंदर भी एम है, तीसरे के अंदर एन है, चौथे के अंदर एन है। तो हमें पता है एन से पहले एम आता है तो पहला और दूसरे में से कोई आएगा दूसरे और तीसरे स्थान पर, तो हमें इसमें चेक करना होगा। तो अगर आप देखोगे एम के बाद पी दे रखा है, यहाँ पे पी दे रखा है, उसके बाद सेकंड वाले के अंदर एल है, जबकि फर्स्ट वाले के अंदर आपको ई मिलेगा, तो फर्स्ट वाला आ जाएगा सेकंड पर और सेकंड वाला चला जाएगा थर्ड पर। उसी प्रकार से चौथे के अंदर एन के बाद चौथे के अंदर डी दे रखा है, पांचवे के अंदर चौथे स्थान पर ए दे रखा है, तो डी से पहले ए आता है तो पांचवे वाला चौथे पर और चौथे वाला पांचवे पर। तो यहाँ पर जो क्रम बनेगा वो होगा तीन, एक, दो, पाँच, चार, ये क्रम बनेगा। और अगर आप चेक करोगे विकल्प डी के अंदर आपको ये क्रम मिल जाएगा, तो ऑप्शन डी वाला इसका राइट आंसर बन जाएगा। ठीक है साथियों, क्वेश्चन नंबर छः है, बेहतरीन क्वेश्चन है। यहाँ पर आपको पांच शब्द दिए गए हैं, उनको अर्थपूर्ण क्रम में व्यवस्थित करना है और बताना है कौन से वाला विकल्प यहाँ पे ठीक होगा। तो अगर आप शब्द देखोगे यहाँ पर आपको एकड़ दे रखा है, वर्ग यार्ड दे रखा है, वर्ग इंच दे रखा है, हेक्टेयर दे रखा है और वर्ग फीट दे रखा है। तो यहाँ पर आपको छोटे से बड़े के क्रम में चलना होगा। देखो किस प्रकार से, सबसे छोटा होता है स्क्वायर इंच, यानी कि वर्ग इंच आएगा पहले स्थान पर। वर्ग इंच के बाद आता है वर्ग फुट यानी कि स्क्वायर मीटर, पांचवें वाला आ जाएगा दूसरे पर। वर्ग फीट के बाद आता है वर्ग यार्ड यानी कि स्क्वायर यार्ड, तो दूसरे वाला तीसरे पर। स्क्वायर यार्ड के बाद आता है यार्ड, पहले वाला चौथे पर, और यार्ड के बाद आता है हेक्टेयर, तो पांच चौथे वाला पांचवे पर आ जाएगा। और जो क्रम बनेगा वो तीन, पाँच, दो, एक, चार, ये क्रम बनेगा। और ये क्रम आपको विकल्प सी में मिल जाएगा, तो ऑप्शन सी वाला इसका राइट आंसर बन जाएगा। ठीक है, इजी है, बस आपको पता होना चाहिए कौन से वाला छोटा है, उससे बड़ा, उससे बड़ा कौन सा आएगा, तब जाके आप इसका आइडिया लगा पाएंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। साथियों क्वेश्चन नंबर चार है और क्वेश्चन नंबर चार के अंदर आपको अंग्रेजी शब्दकोश के अनुसार शब्दों को व्यवस्थित करना है। देखो किस प्रकार से करेंगे। अगर आप देखोगे स्टार्टिंग के सभी शब्दों के अंदर आपको जो लेटर दिए गए हैं आर ई से स्टार्ट होते हुए मिलेंगे। उसके बाद पहले के अंदर थर्ड लेटर ए है, दूसरे के अंदर थर्ड लेटर ए है, तीसरे के अंदर एस है, चौथे के अंदर एस है, पांचवे के अंदर एस है। तो हमें पता है एस से पहले ए आता है, तो उसके बाद वाले लेटर चेक करेंगे तो ए के बाद हमें एल दे रखा है, दूसरे के अंदर भी एल है। उसके बाद आई है, दूसरे के अंदर भी आई है। उसके बाद एस है, दूसरे के अंदर भी एस है।
उसके बाद टी है तो उसके बाद एम है, तो दूसरे वाला कहाँ पे आएगा, पहले पर, और पहले वाला चला जाएगा दूसरे पर। उसी प्रकार से हम आगे चेक कर लेंगे। एस के बाद हमें टी दे रखा है तीसरे के अंदर, चौथे के अंदर ई है और पांचवे के अंदर यू है। तो टी और यू से पहले ई आता है तो चौथे वाला तीसरे पर, यू से पहले टी आता है तो तीसरे वाला चौथे पर और पांचवे वाला पांचवे पर। तो कुछ इस प्रकार से क्रम बनेगा, दूसरा, पहला, चौथा, तीसरा, पांचवा, ये क्रम बनेगा। और ये क्रम विकल्प सी में बन रहा है तो ऑप्शन सी वाला इसका राइट आंसर यहाँ बन जाएगा। ठीक है साथियों, क्वेश्चन नंबर पाँच है और क्वेश्चन नंबर पाँच के अंदर आपको अर्थपूर्ण क्रम में बताना है कि कौन सा वाला विकल्प यहाँ पे अर्थपूर्ण क्रम बनाएगा। और जो शब्द दिए गए हैं वो शूटिंग संबंधित दे रखे हैं, यानी कि फिल्म की शूटिंग संबंधित आपको यहाँ पे शब्द दिए गए हैं। शब्द क्या है? कास्टिंग है, अभिनय है, फिल्म शूटिंग है, तैयार फिल्म है और संपादन है। तो आपको इनको व्यवस्थित करना है। देखो किस प्रकार से ये व्यवस्थित होंगे। सबसे पहले कास्टिंग की जाती है, कास्टिंग के बाद अभिनय निकाले जाते हैं, कौन कौन सी एक्टिंग करेगा। अभिनय के बाद फिल्म शूटिंग चालू होती है। फिल्म शूटिंग के बाद संपादक उसको एडिटिंग करता है, कौन सी सीन डालने हैं, कौन से हटाने हैं, और संपादक यानी कि एडिटिंग होने के बाद फिल्म तैयार हो जाती है। तो चौथे वाला पांचवें स्थान पर चला जाएगा और इस प्रकार से जो क्रम बनेगा राइट, वो एक, दो, तीन, पाँच, चार ये क्रम बनेगा और ये क्रम विकल्प सी में बन रहा है तो ऑप्शन सी वाला इसका राइट आंसर बन जाएगा। काफी बेहतरीन क्वेश्चन है, ध्यान रखना है। इसी प्रकार के क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिल जाएंगे। ठीक है, और अगर आपको हमारी वीडियो ठीक लगती है, हमारे द्वारा लाए गए क्वेश्चन आपको ठीक लगते हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। साथियों क्वेश्चन नंबर नौ है, बेहतरीन क्वेश्चन है। यहाँ पर आपको पांच शब्द दिए गए हैं, उनको अर्थपूर्ण क्रम में लगाना है और बताना है कौन से वाला विकल्प यहाँ पे ठीक होगा। अगर आप शब्द देखोगे, यहाँ पर आपको नाक दे रखा है, ललाट दे रखा है, ठुड्डी दे रखा है, कमर दे रखा है, सीना दे रखा है, यानी कि आपके बॉडी संबंधित पार्ट दिए गए हैं और उनको ऊपर से नीचे में आपको अरेंज करना है। देखो किस प्रकार से अरेंज होगा। सबसे पहले आता है फोरहेड, यानी कि ललाट सबसे पहले आता है, तो दूसरे वाला आ जाएगा पहले स्थान पर। माथे के बाद हम फोरहेड किसे बोलते हैं, माथा। माथे के बाद जस्ट आपको नीचे नाक देखने को मिल जाएगी, तो आपकी नाक आ जाएगी। नाक के बाद आपकी थोड़ी आती है, तो तीसरे स्थान पर तीसरा आ जाएगा। थोड़ी के बाद सीना आता है, तो पांच वाला चौथे पर। सीने के बाद कमर आती है, तो चौथे वाला पांचवें पर। और जो क्रम बनेगा वो दो, एक, तीन, पाँच, चार, ये क्रम बनेगा। और ये क्रम विकल्प ए में बन रहा है, तो ऑप्शन ए वाला इसका राइट आंसर बन जाएगा। ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है। इसी प्रकार के क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिल जाएंगे। देख सकते हो ये क्वेश्चन भी सीजीएल में पूछा गया था 2020 के अंदर, काफी बेहतरीन क्वेश्चन है। ठीक है साथियों क्वेश्चन नंबर दस है, बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है। यहाँ पर आपको अर्थपूर्ण क्रम में दिए गए शब्दों को लगाना है। शब्द क्या है? लेटर है, सैटेलाइट है, टेलीफोन है, स्मार्टफोन है। कम्युनिकेशन संबंधी शब्द दिए गए हैं, इनको अरेंज करना है। सबसे पहले क्या आया था, उसके बाद क्या आया, उस आधार पर इसको आपको अरेंज करते हुए चलना है। तो अगर आप देखोगे सबसे पहले लेटर चलते थे, कम्युनिकेशन का माध्यम हुआ करते थे लेटर। लेटर के बाद आपने देखा होगा टेलीफोन आया, टेलीफोन के थ्रू लोग कम्युनिकेट करने लगे। टेलीफोन के बाद फिर स्मार्टफोन चले और अब सैटेलाइट चल रही है, डायरेक्ट कम्युनिकेशन हो रहा है सैटेलाइट के थ्रू। तो कुछ इस प्रकार से क्रम बनेगा, यानी कि पहला पहले पर, तीसरा, चौथा और दूसरा, तो ये क्रम आएगा। और अगर आप चेक करोगे ये क्रम आपको विकल्प बी में मिल जाएगा, तो ऑप्शन बी वाला इसका राइट आंसर यहाँ बन जाएगा। अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान रखना है आपको ये। साथियों क्वेश्चन नंबर ग्यारह है और यहाँ पे आपको चार शब्द दिए गए हैं, इनको अर्थ और तर्क के आधार पर आपको व्यवस्थित करना है। शब्द क्या है? सन दे रखा है, एस्टेरॉइड दे रखा है, प्लैनेट दे रखा है और गैलेक्सी दे रखा है। इनको अरेंज करना है और कौन से वाला विकल्प यहाँ पे ठीक होगा वो आपको बताना है। तो किस प्रकार से करेंगे, सबसे बड़ा होता है गैलेक्सी, ठीक है, तो पहले स्थान पर आएगा चौथे वाला, सबसे बड़ा होता है गैलेक्सी। गैलेक्सी के अंदर आपको सन मिलेगा जिसका आकार बहुत बड़ा है, तो दूसरे स्थान पर पहले वाला आ जाएगा। सन के बाद आते हैं प्लैनेट, तो तीसरे स्थान पर तीसरा, और प्लैनेट के बाद आएगा एस्ट्रॉइड, तो दूसरे वाला चौथे स्थान पर। तो जो क्रम बनेगा वो रहेगा चार एक तीन दो, ये क्रम बनेगा और ये क्रम विकल्प डी में बन रहा है, तो ऑप्शन डी वाला इसका राइट आंसर बन जाएगा। ठीक है साथियों, क्वेश्चन नंबर बारह है और क्वेश्चन नंबर बारह के अंदर भी आपको अर्थ और तर्क के आधार पर शब्दों को व्यवस्थित करना है। यहाँ पे आपको पांच शब्द दिए गए हैं, जगहों के नाम दे रखे हैं, जैसे माउंट आबू दे रखा है, वर्ल्ड है, इंडिया है, राजस्थान है, नाकी लेक है। तो इनको व्यवस्थित करना है और कौन से वाला विकल्प यहाँ पर ठीक होगा वो बताना है। देखो किस प्रकार से करेंगे। अगर आपको पता है नाकी लेक कहाँ पर है तो बहुत आसानी से कर पाएंगे। नाकी लेक जो है माउंट आबू के पास है, तो पहले स्थान पर आएगा पांचवें वाला। माउंट आबू जो है आपको राजस्थान में मिलेगा, तो पहले वाला आ जाएगा दूसरे पर। राजस्थान इंडिया में आता है तो चौथे वाला तीसरे पर। इंडिया वर्ल्ड में है तो तीसरे वाला चौथे पर और दूसरे वाला पांचवें पर। तो जो क्रम बनेगा वो पाँच एक चार तीन दो, ये क्रम बनेगा और ये क्रम विकल्प बी ए में बन रहा है, तो ऑप्शन ए वाला इसका राइट आंसर बन जाएगा। यहाँ पे इंपॉर्टेंट है नाकी लेक, अगर आपको ये पता होगा तो बहुत आसानी से आप इस क्रम को व्यवस्थित कर पाएंगे। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। साथियों क्वेश्चन नंबर तेरह है और क्वेश्चन नंबर तेरह आप लोगों के लिए होमवर्क है। क्वेश्चन को ट्राई करना, सॉल्व करना और कोशिश करना है आपको इसका जवाब कमेंट में बताने की। ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है। साथियों क्वेश्चन नंबर चौदह है और क्वेश्चन नंबर चौदह के अंदर अगर आप देखोगे यहाँ पर आपको पांच शब्द दिए गए हैं, इनको अर्थपूर्ण रूप से व्यवस्थित करना है और बताना है कौन से वाला विकल्प यहाँ पे ठीक होगा। जो शब्द दिए गए हैं वो आपको रहने वाले स्थान से संबंधित दे रखे हैं, तो इनको व्यवस्थित करना होगा। अगर हम शब्द की बात करें तो यहाँ पे फ्लैट है, स्ट्रीट है, रूम है, अपार्टमेंट है और टाउन है, तो इनको व्यवस्थित करना है और कौन से वाला शब्द पहले आएगा उस तरीके से आपको लेके चलना है। तो देखो किस प्रकार से करेंगे। सबसे पहले आता है रूम। रूम आपको कहाँ पे मिलेंगे? रूम आपको फ्लैट में मिलेंगे, तो दूसरे स्थान पे आ जाएगा पहले वाला। फ्लैट कहाँ पे मिलते हैं आपको? अपार्टमेंट के अंदर आपको फ्लैट मिलते हैं। और अपार्टमेंट कहाँ मिलेंगे आपको? स्ट्रीट के अंदर आपको अपार्टमेंट मिलेंगे। और स्ट्रीट कहाँ मिलेगी आपको? टाउन के अंदर आपको स्ट्रीट मिलेंगी। तो पाँच वाला पांचवें स्थान पर आ जाएगा। तो जो क्रम बनेगा वो तीन एक चार दो पाँच, ये क्रम बनेगा और ये क्रम विकल्प बी में बन रहा है, तो ऑप्शन बी वाला इसका राइट आंसर बन जाएगा। अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान रखना है आपको। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। साथियों क्वेश्चन नंबर पंद्रह है और क्वेश्चन नंबर पंद्रह भी आप लोगों के लिए होमवर्क है। इस क्वेश्चन को ट्राई करना, सॉल्व करना और कोशिश करना है इसका जवाब आप लोगों को कमेंट में बताने की, ठीक है। तो साथियों यहाँ पे हमने टॉप फिफ्टीन क्वेश्चन कवर करे हैं वर्ड अरेंजमेंट से। सारे क्वेश्चन प्रीवियस ईयर हैं, आपको हेल्प करेंगे किस प्रकार के क्वेश्चन जो है वर्ड अरेंजमेंट से पूछे जाते हैं गवर्नमेंट एग्जाम के अंदर। तो यहाँ से आपको आइडिया मिल जाएगा। तो ध्यानपूर्वक आपको पूरा प्रैक्टिस टेस्ट लगाना है, क्वेश्चन को नोट डाउन कर सकते हैं, वीडियो को सेव भी कर सकते हैं ताकि आप प्रैक्टिस टाइम टू टाइम करते रहें, ठीक है। इसी प्रकार की और भी वीडियोस के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन क्लिक कर सकते हैं ताकि आपके पास सारे नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पहुँचता रहे। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। राधे राधे।